प्रिय दर्शकों, हमारे Shriman Narayan ज्योतिष संस्थान में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं 2021 मार्च के महीने में meen rashi वालों के लिए कैसा रहेगा यह पूरा महीना। आपको हम बताते हैं कि इस महीने में कौन से व्रत अथवा त्यौहार आएंगे और इस महीने में कौन से आपके लिए शुभ और अशुभ तारीखें होंगी और इस महीने में कब पंचक का योग बनेगा। पांचक लगता है, पांचक में बहुत चीज़ें मानी जाती हैं और कब किन किन तारीखों को मूल नक्षत्र होगा वो हम आपको भी बताते हैं। और इसके बाद ये बताते हैं कि meen rashi वालों के लिए कैसा रहेगा यह पूरा महीना, ग्रहों की स्थिति क्या होगी, क्या फल मिलेगा और अगर कोई दिक्कत है तो इसका उपाय क्या करना चाहिए। आशा करते हैं कि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिया है। अगर आपने नहीं किया है तो कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि सबको इसका लाभ हो। कोई भी वीडियो हमारे चैनल से अपलोड किया जाए सीधा आपको प्राप्त हो। प्रिय दर्शकों, इस महीने 11 मार्च को शाही स्नान कुंभ महापर्व है। आशा करते हैं कि, कि इस महीने आप गंगा स्नान जरूर करोगे। 21 मार्च को होलाष्टक प्रारंभ होगा, 28 मार्च को होलिका दहन होगी और 29 मार्च को रंगोत्सव होली पूरे देश में धूमधाम के साथ मनाई जाएगी। हम आपको बताते हैं कि पंचक 11 मार्च को प्रातः नौ बजकर इक्कीस मिनट से 16 मार्च को प्रातः चार बजकर चौवालीस मिनट तक पंचक रहेगा। इसमें कोई भी दक्षिण दिशा की यात्रा, दाह संस्कार, खाट बुनना, छत ढाल-, ढालना, लेंटर डालना और विवाह में बांस काटना, ये पांचों चीज वर्जित बताए गए हैं, यह नहीं करना चाहिए। अगर आप, अ, दाह संस्कार करते हैं तो पांच पुतले बनाकर करें तो ज़्यादा अच्छा होगा, या इसकी शांति करा लेनी चाहिए। अब हम आप बताते हैं इस महीने में कब कब मूल नक्षत्र होंगे। इस महीने में 5 से 7 मार्च, 15 से 17 मार्च और 24 से 26 मार्च को मूल नक्षत्र होगा। इसमें अगर कोई संतान उत्पन्न या पैदा करना है, डॉक्टर अगर सलाह दे रहा है तो इन तारीखों को छोड़ करके और पूरे महीने में आप कर सकती हैं। अब हम आपको बताते हैं कि इस महीने में आपके लिए कौन सी शुभ तारीखें होंगी जो आपके लिए अच्छा होगा और कौन सी अशुभ तारीखें होंगी जो अवॉइड करना चाहिए, टाल देनी चाहिए। इस महीने में meen rashi वालों के लिए 9, 10, 16, 17, 18, 19, 25 और 27 तारीखें बहुत अच्छी होंगी। इसमें कोई भी शुभ कार्य आप कर सकते हैं और आपकी मनोकामना पूरी होगी। अब कौन से तारीखों को नहीं करना चाहिए इस महीने में? 2, 11, 12, 14, 21, 23 और 30 तारीख को कोई भी शुभ कार्य न करें। कोई विशेष अगर दैनिक जो कार्य कर रहे हैं वो तो करते रहें, लेकिन कोई बड़ा कार्य, विशेष कार्य करना है तो इन तारीखों को टाल दें। अब हम आपको बताते हैं कि इस महीने ग्रहों की स्थिति क्या रहेगी। आपके राशि के मालिक बृहस्पति इस महीने आपके लाभ स्थान पर रहेंगे, जो आपको जबरदस्त लाभ होगा। इस महीने आप अगर कोई परीक्षा दे रहे हैं तो सफलता मिलेगी। संतान आपकी कोई परीक्षा दे रही है तो लाभ होगा, उन्नति होगी, विद्या बुद्धि में सफलता मिलेगा, मन प्रसन्न रहेगा और आपकी, अ, मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी।
कई रुके हुए कार्यों में आपको सफलता मिल सकता है। इस महीने आपके द्वादश स्थान पर सूर्य के साथ शुक्र बैठे हुए हैं, जो कि आपके लग्जरी कार्यों में भी खर्च करा सकते हैं। पिता क्षेत्रों से भी खर्च हो सकता है, आपको राजकीय क्षेत्रों में भी कुछ पैसे खर्च हो सकते हैं। विदेश यात्रा अगर आप करना चाहते हैं तो यह महीना बहुत अच्छा आपके लिए रहेगा, कर सकते हैं। इस महीने में भाग्य स्थान पर केतु होने की वजह से भाग्य में रोड़ा के साथ सफलता मिलेगी आपको। थोड़ा सा भाग्य में या कोई शुभ कार्य अगर करने का प्रारंभ कर रहे हैं तो थोड़ा सा मन असमंजस में रहेगा, करूं न करूं, लेकिन आप अगर करते हैं तो लाभ होगा आपको। आपके तृतीय पराक्रम मित्र और भाई स्थान पर राहु के साथ मंगल, राहु उच्च के और मंगल के साथ अंगारक दोष बना रहे हैं। थोड़ी सी इस महीने मित्रों से और भाइयों से थोड़ी सावधानी बरतें, मन मुटाव इत्यादि न करें, कोई बड़ा विचार कर कार्य करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। या मित्रों से या भाइयों से आपको थोड़ा सा आपसी मनमुटाव या कुछ नुकसान हो सकता है। इस महीने नेत्र का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। पत्नी के स्वास्थ्य में थोड़ी सी थकावट, शारीरिक पीड़ा हो सकती है। इस महीने आपके लाभ स्थान पर बृहस्पति, शनि और बुध तीनों विराजमान हैं, जो नीच भंग राजयोग बना रहे हैं। बहुत अच्छी उन्नति आपको देंगे, लेकिन आपको दसमेश बिजनेस के कारक और सप्तमेश पत्नी और सेकंड बिजनेस के कारक दोनों ही लाभ स्थान पर बैठे हैं, जो कि आपको अच्छी सफलता देंगे। कोई नया बिजनेस अगर आपको करना है तो इस महीने आप प्रारंभ कर सकते हो तो और लाभ होगा। अगर आप 15 मार्च के बाद करते हैं तो और उन्नति होगी आपको। इस 15 मार्च के बाद सूर्य आपके लग्न पर आ जाएंगे, जो कि थोड़ी सी उत्तेजना, क्रोध तो देंगे, लेकिन सफलता देंगे आपको। और बृहस्पति की पांचवी दृष्टि मित्र पराक्रम पर होने की वजह से मित्रों के साथ अनबन तो जरूर हो सकता है, लेकिन सफलता मिलेगी आपको, कोई डरने की खास जरूरत नहीं है। बृहस्पति की सातवीं दृष्टि संतान पर है। संतान की आपको मैंने पहले ही बता दिया कि संतान और विद्या की सफलता मिलेगी। अगर आप कोई परीक्षा दे रहे हैं तो आपको लाभ होगा, संतान आपकी कोई परीक्षा दे रही है तो उसको लाभ हो सकता है। बृहस्पति की नौवीं दृष्टि पत्नी पर है। अगर कोई शादी विवाह नहीं हुआ है तो आपके इस महीने कुछ बात चल सकते हैं और प्रेम संबंध चल रहा है तो उसमें आपको लाभ होगा। बृहस्पति की नौवीं दृष्टि पत्नी पर होने की वजह से दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, मन प्रसन्न रहेगा और समाज में आपकी प्रतिष्ठा रहेगी, क्योंकि दसवें आपके लाभ स्थान पर होने के समाज से आपको लाभ होगा। बिजनेस अगर कोई करना चाहते हैं, नया बिजनेस आरंभ करना सफलता है, बिजनेस में लाभ प्रोन्नति होगी, सफलता मिलेगा। और नौकरी अगर कोई कर रहे हैं तो उसमें उन्नति के चांस हैं। आप ऐसे में सरकारी नौकरी अगर तैयारी कर रहे हैं तो बहुत अच्छा समय आ रहा है, आप लगे रहिए और सरकारी नौकरी में आपको सफलता मिल सकती है, आपको लाभ होगा। प्रिय दर्शकों, इस महीने ज़्यादातर आपके फेवर में सारे ग्रह हैं, उन्नति होगी। वैसे भी मीन राशि वालों के लिए 2021 बहुत अच्छा रहेगा, जिसमें मार्च के महीने में बहुत अच्छी उन्नति हो सकती है और 15 मार्च से लेकर के 15 अप्रैल के बीच में आपका कोई विशेष कार्य हो सकता है। अब हम आपको बताते हैं इस महीने में आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। इस महीने में ज़्यादातर स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, बस आप अपने नेत्र का ध्यान रखिए, थोड़ा सा पिता का विशेष रूप से ध्यान रखिए। हम बताते हैं कैसा रहेगा आपका व्यवसाय। इस महीने व्यवसाय में जबरदस्त सफलता, अच्छी व्यवसाय रहेगी, मन प्रसन्न रहेगा और नौकरी में भी सफलता मिलेगी। कैसा रहेगा दाम्पत्य? इस महीने दाम्पत्य भी आपका बहुत अच्छा रहेगा, सफलता मिलेगी। थोड़ी सी कभी कभी पत्नी का स्वास्थ्य शारीरिक पीड़ा हो सकती है। और हम आपको बताते हैं कैसा रहेगा आय और व्यय इस पूरा महीना। प्रिय दर्शकों, इस महीने आपकी आमदनी अच्छी उन्नति पर रहेगी, लेकिन लग्जरी सुविधाओं में भी आपका कुछ खर्च हो सकता है। पत्नी क्षेत्रों से या गाड़ी, मकान को लेकर या सौंदर्य चीज़ों में आपका खर्च बढ़ सकता है। अब हम आपको बताते हैं कैसा आ, क्या उपाय इस महीने, क्या ऐसा उपाय करें जो पूरा महीना आप प्रसन्न रहें और सफलता मिलती रहे। ये पूरे महीने में आपको नारायण कवच का पाठ करना चाहिए। अगर आप नारायण कवच पाठ संस्कृत नहीं पढ़ सकते तो इसका हिंदी में पाठ करिए तो पूरा महीना बढ़िया से जाएगा। माता पिता को प्रसन्न रखिए और गाय की सेवा करते रहिए और समय मिले तो इस महीने गंगा का स्नान करिए तो बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप किसी विशेष कार्य के लिए निकल रहे हैं तो इस महीने पीला रुमाल आप अपने पॉकेट में रख करके निकलिए तो लाभ होगा। या हल्दी की गांठ एक किसी कागज़ में लपेट कर अपने जेब में रख लीजिए तो आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी। अब हम आपको बताते हैं कि प्रिय दर्शकों, चैनल पर समय का अभाव होता है, इसलिए हम आपको अधिक जानकारी नहीं दे सकते। अधिक जानकारी के लिए हमारे चैनल के नीचे दिए हुए नंबरों से आप संपर्क करके जानकारी ले सकते हैं। और आशा करते हैं कि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिया होगा, और अगर आपने नहीं किया है तो कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए ताकि सबको इसका लाभ हो। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। Shriman Narayan.
भूमि, भवन, वाहन, धन, संपत्ति, शादी, व्यापार एवं संतान आदि से संबंधित समस्याओं से है परेशान और चाहते हैं उनका संपूर्ण निदान, तो आचार्य पंडित अवधेश द्विवेदी से तुरंत संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं आठ पाँच एक शून्य नौ नौ सात आठ एक शून्य। हमारा ईमेल आईडी है Shriman Narayan Jyotish Sansthan at the rate Gmail dot com. हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा पाठ, कर्मकांड, यज्ञ अनुष्ठान, विवाह, गृह प्रवेश, काल सर्प दोष व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे यहाँ सभी प्रकार के यंत्र, राशि रत्न कवच, जन्मपत्री एवं रुद्राक्ष सिद्ध किए जाते हैं। व्यापार में रुकावट, गृह क्लेश, आर्थिक समस्या इत्यादि का समाधान किया जाता है।